हेलो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, बारिश का मौसम है और ऐसे में अगर भुट्टा नहीं खाया तो क्या खाया। आज मैं आपके लिए एक अलग तरीके से कॉर्न्स बनाने की रेसिपी लेकर आई हूँ। यहाँ पर मेरे पास ये कॉर्न है, मतलब भुट्टे हैं। ये अलग तरीके के भुट्टे हैं, नॉर्मल देसी वाले भुट्टे नहीं हैं। इन्हें हम american corn कहते हैं। ये आपको इजीली सब्जी मंडी में मिल ही जाएंगे। आप देख सकते हैं थोड़े से मोटे होते हैं और इसमें जो कॉर्न्स होते हैं वो सॉफ्ट होते हैं। इसे अगर आप प्रेस करें तो ईजिली ये प्रेस हो जाते हैं। इन्हें हम कहते हैं american corn. तो इन्हीं से आज हम कॉर्न बनाने वाले हैं। इसे हम छल्ली के नाम से जानते हैं दिल्ली में। तो चलिए बनाते हैं। उसके लिए सबसे पहले यहाँ कुकर में मैंने पानी गर्म करने रखा है। पानी अच्छा गर्म हो चुका है तो इसमें मैं दो भुट्टे डाल दे रही हूँ। साथ में जाएगा बटर, दो बड़ी चम्मच बटर। कंजूसी बिल्कुल भी ना करें, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है बटर डालने से। और अब हम क्या करेंगे, हम कुकर में उसकी लिड लगा देंगे और इसे एक सीटी तक पकाना है। और इसकी सीटी हमें खुद से नहीं निकालनी है, ठंडा होने के बाद आराम से फिर निकालनी है। और देखिए ये अब हमारे कॉर्न्स हो चुके हैं, बिल्कुल परफेक्टली ये बॉईल हो गए हैं हमारे कॉर्न। तो आप देख सकते हैं ये हमारे कॉर्न्स कितने खूबसूरत दिख रहे हैं। इन्हें और खूबसूरत और टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पर हमें कुछ मसाले चाहिए। तो यहाँ पर मैं लाल मिर्च, नमक और नींबू ले रही हूँ। और अब हम क्या करेंगे, नींबू में थोड़ा सा नमक लगाएंगे अपने स्वाद अनुसार और मिर्च लगाकर इसे हम भुट्टे के ऊपर लगा देंगे। इसमें आप मिर्च को बिल्कुल भी स्किप ना करें, मिर्च से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। नॉर्मली जो देसी भुट्टा होता है उसे हम भून के खाते हैं, उस पर हम नमक और नींबू यूज़ करते हैं, लेकिन इस american corn में जिसे हम बॉईल करके खाते हैं इसमें आप मिर्च ज़रूर लगाएं, बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। आप चाहें तो ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला भी इसमें डाल सकते हैं। और ये हमारे दोनों भुट्टे रेडी हो गए हैं। मैं अपने मन को कैसे कंट्रोल की हुई हूँ इसे खाने से, ये मैं ही जानती हूँ। तो ये देखिए, ये जब आप इसे कट करेंगे ना, इसके जो कॉर्न्स हैं वो भी बहुत ही इजीली निकल जाते हैं। अगर आप इन्हें प्रिजर्व करके रखना चाहते हैं तो बस इन्हें उबालिए और इस तरीके से इन्हें कट करने के बाद इसके कॉर्न्स निकाल लीजिए। बहुत ही ईजिली ये कॉर्न्स निकल जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये छलनी की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। बहुत ही आसान है, लेकिन इसमें बटर और मिर्च बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इससे इस भुट्टे का स्वाद बढ़ जाता है। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, इस वीडियो को ढेर सारी लाइक्स दीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.